Hello dear students, welcome. Today I am going to teach you another lesson namely the prodigal son which has been taken from the English textbook of class 5th tulip series. Students, the prodigal son एक parable है. Parable यानि एक ऐसी simple short story जिसमें कोई न कोई नसियत आमोजबात छुपी हुई होती है. Students, prodigal का मतलब होता है एक ऐसा शक्स जो इस्राफ करता है, यानि वो जो अपनी दी हुई पैसों का बेताशा इस्तिमाल करता है, उन्हें फजूल में उड़ाता है, फजूल खर्ची करता है. यह कहानी है, वालिदेन के महबत और दरगुजर की, the prodigal son. In this story, a rich man had two sons. The elder son was hard working, but the younger one loved to do nothing, but enjoy all the time. He wanted to enjoy without working hard. He wanted to live a life of absolute freedom. इस कहानी में एक अमीर शक्स होता है, जिसके दो बेटे होते हैं, बड़ा और छोटा, बड़ा एक महनतकश्च जिन्दगी गुजरने में येकीन रखता है, जबकि छोटा बेटा एक आजादाना जिन्दगी गुजरना चाहता है, छोटा बेटा एक ऐसी जिन्दगी चोटे वेटे ने अपने वालिद से अपने हिस्से का अपनी प्रॉपर्टी का शियर लिया और दूर एक जगा पे जा बसा वहाँ पे उसने तमाम जो अपनी प्रॉपर्टी है अपना शियर था अपना हिस्सा था वो उड़ा दिया मज़े किये और खुद बूका तडपने लगा अब वो बरपूर पश्तावे में था क्योंकि उसने गुनाह किया था उसने गुनाह किया था अपने वालिद के खिलाफ उसने गुनाह किया था अल्लह के खिलाफ अब उसके पस कोई रास्ता नहीं बचता था अपने वालिद के पास वापस जाने के सिवा वालिद बहुत खुश हुआ क्योंकि उसका जो बेटा था वो वापस आ गया था He arranged for him a big feast उसने उसके लिए एक बड़ी जीन दावत का इंतिजाम किया But the elder son was angry to see this He complained of it to his father बड़ा बेटा बहुत ही गुसा हुआ यह सब कुछ देख के उसने वालिद से इसके बारे में शिकायत की But the father spoke words of great wisdom वालिद ने कुछ ऐसी बाते की जो बहुत ही दानिश्मन दानाच थी उसने अपने पेटे से कहा He said the brother of yours was dead and has become back to life तुमारा जो बाई था वो फोथ हो चुका था लेकिन अब उसे नई जिन्दगी मिल चुकी है वो खो गया था हमसे लेकिन अब वो मिल गया है Let us accept him for he wants to become a good man God teaches us to be kind and merciful वो एक अच्छा इंसान बनना चाहता है इसलिए हमें उसे माफ कर देना चाहे क्योंकि खुदा हमें हमेशा सिखाते हैं कि हमें महरबान और रहम दिल बनना चाहे अगर कोई बुरे बुरा रास्ता तरक करके अच्छाई पे आना चाहता है तो उसका हमें बाहें खोल के सौगत करना चाहे इसलिए तो अल्ला ताला ने गुनहगार इनसानों के लिए तौबह के दर्वाजे हमेशा खुले रखे हैं हम चाहे कितने ही गुना करें अल्ला ताला हमेशा मौफ कर देता है